Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें हम discuss करेंगे EMC Worksheet No.24 for class 9th to 12th 9th to 12th के सभी बच्चों के लिए ये वाक्षीट है बच्चों ठीक है, so वाक्षीट चो करने से पहले प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय से मिल जाए, so आज की जो वीडियो है उसमें हम EMC Worksheet No.4 को डिसकस करेंगे जो है योजना बना कर कारिय करना Part 2 तो Part 1 में भी हमने बढ़ा था कि योजना बना के काम करना हमारे लिए कितना Beneficial रहता है किस तरह से हम एक Planning के साथ अगर काम करते हैं तो उसके Output जो है वो हमारे लिए अच्छी रहती है जादा रहती है और वो काम हमारे लिए Beneficial भी रहता है ठीके और एक जो Work है उसको हम एक Manageable तरीके से कर सकते हैं प्यारे विद्यार्थियों पिछली वक्षित में हमने सीखा कि योजना के साथ किये गए काम को कुशलता के साथ और कम समय में किया जा सकता है इस वक्षिट में हम सीखेंगे कि एक अच्छी योजना कैसे बनाती है और योजना बनाती समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो पिछली वक्षिट में हमने सीखा था कि योजना जो है अगर हम बना के कोई भी काम करते हैं तो उस काम को करने में समय भी कम लगता है और perfection भी रहती है किसी भी काम को करने में ठीक है क्योंकि हम पहले ही उसके जो negative है positive है उस काम के वो सभी सोच कर रखते हैं जिसे हम जो है गलतियां नहीं करते शिरुवात के लिए गतिविधी करते हैं यह गतिविधी अपने परिवार के सदश्यों के साथ करें इस कतिविधी में दो पारिया होंगी पहली बार क्या होगा पहली बार आपको नाव बनाना है हर पारी में पांच मिनट में अख़बार के दो पन्नों से ज़्यादा नाव बनानी है ठीक है यानि हर पांच मिनट में अख़बार के दो पन्ने लेने है और उससे जादा से जादा आपको नाव जो है वो बनानी है पांच मिनिट पूरे होने पर नोट करें कि आपने अपने परिवार के सदशों के साथ मिलकर कितनी नाव बनाई ध्यान रखें कि किसी भी तरह की गोंद, पेस, टेपलर, पिन, कैंची, आदी का प्रियोग आपको नहीं करना है ठीक है दूसरी बार फिर से एक बार के दो से तीन पन्ने लें अब अगले पांच मिनट में योजना बनाईए कि उतने ही समय में उपलवद सादनों के साथ आप पहले से ज़्यादा नाव कैसे बनाएंगे तो पहले तो बिना योजना के आपने नाव बनाई फिर आपने योजना के साथ नाव बनाई फिर से नाव बनाने के लिए 5 मिनिट का समय लीजे और अंत में नोट कीजे कि इस बार परिवार के सदशों के साथ मिलकर कितनी नाव बनाई ठीक है तो जब हम बिना योजना के नाव बनाएंगे तो हो सकता है कि आप आधे पेज में से जो है केवल जो है चार ही नाव बना पाओ ठीक है लेकिन अगर योजना बना के कर सकते हैं तो हम देखेंगे कि हम कितने पेपर को हम इक्वल में बाट के और कैसे नाव बना सकती है इसके बाद नीचे दिये वे प्रशन का उतर दे ठीक है तो ये देखे इस तरह की नाव जो है वो आपको बनानी है नाव बनाने के दूसरे प्रयास में आपने योजना बना के किन बातों का ध्यान रखा उधारन देते हुए समझाईए ठीक है तो नाव बनाते हुए हमने किन बातों का ध्यान रखा हमने जो है क्या किया हमने काम को बाट लिया तो आप जो है इसको कैसे करेंगे, आप question में ये लिख देंगे, नाव बनाने के दूसरे प्रयास में आपने किन बातों का ध्यान रखा, यही आपका question number one हो जाएगा, ठीके, तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि हमने क्या किया, हमने planning की, हमने काम को एक साथ जो है क्या कर लिया बांट लिया, अकबार को ठीक से काटने का काम छोटे भाई को दे दिया, और एक एक करके नाव बनाने का काम जो है वो शिरू कर दिया, और समय से पहले ही तीनों अकबारों से हमने पंद्रे नाव बना ली, ठीके, तो समय से पहले ही हमने क्या किया, पंद्रे नाव जो है यानि planning के साथ अगर हम काम करते हैं तो काम जो है वो अच्छे से भी होता है और कम समय में हो जाता है इस activity से हमने ये समझा आईए अभिकूर योजना बनाते हैं और समझते हैं कि योजना बनाते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इस कतिविदी के लिए मान लीजिये कि किसी विशय का कोर्स अमाप्त हो जाने के बाद सभी विद्यार्थियों को समुहों में एक एक पार्ट पूरी कक्षा को समझाने का कारे मिला है ठीक है तो यानि कोई भी सब्चेक्ट है आपका जिसका स्लेबस आपका पूरा हो चुका है और अब as an activity as in project work आपको जो है क्या करना है आपको complete chapter आपको पूरी class को समझाना है यानि एक तरह से आपको उस chapter की presentation देनी है आपको अपने groups बना लेने है और आपको यह कारे करने की योजना बनानी है आप योजना बनाते समय योजना से सम्मंदित सवालों के बारे में सोचना हुगा जैसे कि आप कौन सा online माध्यम चुनेंगे, कितना समय होगा, हर सद्धित से क्या करेगा, किस तरीके से पढ़ाएंगे, कौन से प्रशन पूछेंगे, feedback कब लेंगे, ठीक है तो यह सारे जो है प्रशन आपको note करने है तो देखिए इस तरह से हम योजना बना सकते हैं, clear, यहाँ पर आप क्रम डाल देंगे, 3, 4, 5, 6 और 7 तो देखिए, सबसे पहले है योजना से जुड़े सवाल की online माध्यम क्या लेंगे तो हमने online माध्यम क्या लिया, google meet लिया, जो भी आप पर चाहो वो ले सकते हो, बच्चो जू meeting भी ले सकते हो, ठीक है, skype भी ले सकते हो बहुत सारे माध्यम में जिनसे हम जो है, online medium से जुड़ सकते हैं समय क्या है, एक घंटा प्रती दिंग करेंगे 10 बजे से, ठीक है, 10 बजे से 11 बजे तक आप लिख सकते हो, कोई भी समय लिख सकते हो, जो भी जो है comfortable हो students के लिए समों के हर सद्शे की भूमी का क्या होगी, दिये गए करिये कुछ जिम्मेवारी से करना पढ़ाने का तरीका क्या होगा, आमने सामने बैठ कर तिक है, यानि गूगल मीट, गूगल मीट में क्या लगता है, जैसे आमने सामने, जो है, हम एक दूसरे को पढ़ा रहे है अन्त में सबसे प्रशन पूछना, अन्य महत्यपूर्ण चरन क्या है, ये बात पूछना कि क्या सभी बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई में कमफर्टेबल है, यानि कई बार हो सकता है कि किसी को आवाज ना आ रही हो या कोई दिक्कत हो, तो इसे जो है, आपस में एक दूसरे क help की जा सकती है, इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए आपको योजना बनाने के लिए छोटे लक्षे तथा कारिये जो है, वो निर्धारीत करने हैं, नेक्स देखिए, अपनी योजना अपने साथियों के साथ सांजा कीजिए, आपकी योजना के बारे में उनका क्या कह ना था, फोन करके पूछे और नीचे लिखे, तो जो भी आप लोगों ने योजना बनाई है, वो आपस में एक दूसरे से बात करके उसको जो है, डिसकस करना है, तो मेरी योजना और मेरे दोस्त की योजना एक जैसी नहीं थी, जब मैंने उसको अपनी योजना बताई, त बनाने के लिए बाद नीचे दिएगे प्रशनों के उत्तर लिखे, तो ये प्रशन लिख देंगे, योजना बनाने के लिए आपने योजना को किन छोटे-छोटे चरनों में बाटा, तो किन छोटे-छोटे चरनों में बाटा, पहला चरन था कि ओनलाइन गूगल मीट के ल कौन पढ़ाएगा इस बारे में चर्चा की ठीक है तो एक बच्चा पढ़ाएगा क्या चेप्टर पढ़ाना है और कौन सा माध्यम लेना है इनके बारे में चर्चा की गई उसके बाद देखिए क्या आपको लगता है कि योजना बनाने के बाद योजना के अनुसार काम करते समय योजना में कुछ बदलाव करने की जरूरत पढ़ सकती है क्यों तो बिलकुल पढ़ सकती है योजना में बदलाव किया जा सकता है वो प्रिस्तिती के उपर निर्बर करता है हो सकता है कोई बच्चा बिमार हो गया हो हो सकता है कोई बच्चा जो है उसके घर में फोन अव तो उसकी जिम्मेदारी दूसरे बच्चे को देनी पड़ सकती है तो यानि सभी को एक तरह से mentally prepare रहना पड़ेगा कि हमें जो है एक जिम्मेबारी करनी है तो अगर किसी को कुछ हो जाता है तो उसका substitute जो है वो हम पहले से ही योजना में ढूंड कर रखेंगे ठीक है next देखि के अनुसार ही कार्य करना ठीक रहता है तब ही ठीक रहेगा कि जैसी प्रिस्तिती होती है अगर हमें उसके अनुसार बदलाव करना पड़े तो हमें बदलाव करना चाहिए next देखिए अपने परिवार के सदस्चों के साथ चो है आप इस तरह की योजना बना कर और भी activity कर सकते हो जैसे किचन में ममी काम करती है तो कोई भी डिश अगर नहीं नहीं बनानी है तो उसके लिए पहले योजना बनानी होगी कि हमें क्या-क्या समान चाहिए अगर आप बिना योज को बनाने का समान जो है वो available है या नहीं है या आपको क्या वो डिश बनानी आती भी है या नहीं है ठीक है तो ये सारी योजना बना कर ही हम जो है काम करते हैं अगर योजना नहीं बनाएंगे तो सारा काम जो है वो क्या हो जाएगा गडबड हो जाएगा और हमारा जो काम ह वो अच्छे से नहीं होगा और उसमें भी बहुत ज्यादा क्या होगा वेस्ट हो जाएगा ठीक है तो समय की कीमत को समझते हुए हमें पहले योजना बना कर कारे करना चाहिए उसे हमारे काम में परफेक्शन भी होगी और समय भी जो है वो कम लगेगा तो ये थी बच्छों आपके आज की EMC की बहुत ही आसान सी वक्षीट जिसमें हमने सीखा कि योजना बनाना क्यों जरूरी है तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सबस्क्राइब कर लीजिए So, thanks for watching students. Have a nice day again. Take care. Bye-bye.